दौन दाउद इप्राहिम के जाने दुश्मन अंडर वल्टौन अली बुदेश की मौत हो गई है भारत से फरार होने के बाद बहरीन को अपना ठिकाना बनाने वाली अली बुदेश की मौत की वज़ा विमारी बताई जा रही है वह मौंबई का निवाशी था अली बुदेश की गिंती दाउद इप्राहिम के जाने दुश्मनों में होती थी अली बुदेश ने दाउद इप्राहिम को जान से मारने की गसम खाई थी इसके बाद से वो बहरीन में रह रहा था वही से अपना काम संभाल रहा था मीडिय रिपोर्ट के मुटाबिक मुंबई का रहने वाला अली बुदेश कभी दाउद इबराहिम का करीबी रह चुका था अली बुदेश दाउद इबराहिम के रिष्टों में आगे चल कर दरार आ गई दोनों के बीच की वक्षाई इतनी बड़ी कि कभी दाउद का सबसे करीबी रहा अली बुदेश उसका जानी दुश्मन बन गया अली बुदेश ने दाउद इबराहिम को जान से मारने की कसल तो खाली थी पताया जाता है कि साल 2021 में पाकिस्तान में बैठे दाउद इबराहिम सकील में मुंबई से जान मौबब नाम की गैंगेस्टर को अली बुदेश की हत्या करने के लिए बहरीन भेजा था हाला कि जान मौबब अली बुदेश की हत्या करने में नाकाम रहा था लंबी समय से भारते जंशियों को अली बुदेश को लेकर कोई जानकारी नहीं मिल पा रही थी गौरत लब है कि अली बुदेश ने भारतिय जंसियों के कहरे पर छोटा राजिन बवलू शिर्वास्तों के साथ मिलकर दाउद इब्राहिम के कई करिवियों को ठिकाने लगाया था अब जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक अली बुदेश की बिमार की वज़ा से बहरीन में मौत हो गई है वियो रिपोर्च आईपिन